Hello dear student, welcome once again. प्यारे बच्चों, इस वीडियो में हम लोग Exercise 12.2 का फोर्थ वाला क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। और अगर आपने थ्री वाला सॉल्व किया है ना, तो ये उसके सामने तो कुछ नहीं है। जैसे बोलते हैं ना डायलॉग, पानी कम होना, वही वाला ये पानी कम है इस Question number 3 के सामने। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। और अगर आपने Question number 3 का वीडियो नहीं देखा तो जरूर देख लेना, उसका लिंक मैंने आपको ऊपर आई बटन में भी दे दिया है और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दिया है। चलिए स्टार्ट करते हैं, इसे समझते हैं। यहाँ पर बोल रहा है कि a triangle and a parallelogram have the same base and the same area, यानी कि एक ट्रायंगल का और एक पैरेललोग्राम का जो बेस है ना वो दोनों सेम है, ठीक है, और उसका जो एरिया है वो भी सेम है। तो अब अगर साइड हमारे पास जो ट्रायंगल के हैं वो 26 सेंटीमीटर, 28 और 30 सेंटीमीटर है, और जो पैरेललोग्राम है वो स्टैंड है बेस 28 सेंटीमीटर का। देखो यहाँ पर क्या बोल रहा है कि हमारा जो ट्रायंगल है उसके तीन साइड होते हैं ट्रायंगल में, एक हमारा 26 है, इधर वाला को मान लो 30 है और नीचे वाला को मान लो 28 है। नीचे वाले को 28 क्यों मान रहे हैं? क्योंकि जो दूसरा पैरेललोग्राम हमारे पास जो दूसरा डायग्राम है उसका भी जो बेस है ना वो भी हमारा क्या है 28 सेंटीमीटर का है, तो नीचे नीचे को बेस ले लेंगे, आसान पड़ेगा, ठीक है। तो हम ज़्यादा उसमें दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, आप कहीं पे भी कुछ भी ले सकते हो। चलो आगे देखते हैं, find the height of the parallelogram. तो हाइट जो है पैरेललोग्राम का वो फाइंड करो। तो बहुत ही सिंपल तरीका है, क्या करना आप कि आप एरिया निकाल लो ट्रायंगल का। जब ट्रायंगल का एरिया निकल जाएगा तो वही एरिया पैरेललोग्राम का हो जाएगा, और पैरेललोग्राम का अगर एरिया पता चल गया है और उसके बाद हमारे पास पैरेललोग्राम का बेस दिया हुआ है, तो हम जानते हैं कि base multiply height is equal to area होता है पैरेललोग्राम का। तो वहाँ से हम लोग हाइट जो है ना आसानी से निकाल लेंगे। चलिए इसको मैं कॉपी में आपको सॉल्व करके बताता हूँ कि आपको जो एरिया है ट्रायंगल का वो कैसे निकालना है। तो देखो सबसे पहले आप लोग इस तरीके से लिख लो कि जो लेट करके साइड जो हमारे ट्रायंगल के हैं वो ए हमारा 26 है, बी 28 है और सी जो है 30 सेंटीमीटर है। अब बोलोगे सर ये ए बी सी का क्या चक्कर है? तो देखो हम लोग जानते हैं कि यहाँ पर हमारे पास तीनों अलग अलग साइड हैं, तो हमें यहाँ पर हाइट भी नहीं दिया हुआ है। हम क्या करेंगे, यहाँ पर एरिया निकालने के लिए हीरोन्स का जो फॉर्मूला है वो यूज़ करेंगे, और हीरोन्स के फॉर्मूला में S minus A, S minus B और एस माइनस सी आता है ना, इसीलिए मैंने क्या किया तीनों साइड का ए बी सी नाम दे दिया है। आप किसी को भी कुछ भी नाम दे सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर हम लोग जानते हैं Heron's Formula के लिए एस का जरूरत पड़ता है। हीरोन्स का फॉर्मूला क्या होता है वो लिख लेता हूँ पहले मैं, नहीं तो आप कंफ्यूज रहोगे फालतू में। Area of triangle is equal to होता है हमारा एस, फिर ब्रैकेट में एस माइनस ए, फिर मल्टीप्लाई में एस माइनस बी और फिर मल्टीप्लाई में एस माइनस सी। ये हमारा हीरोन्स का फॉर्मूला है और स्क्वायर यूनिट में आंसर आता है, ध्यान रखना कभी भी, क्योंकि किसी भी चीज़ का एरिया निकलता है ना तो वो हमारा स्क्वायर में ही निकलता है, चाहे मीटर में है तो मीटर का स्क्वायर, सेंटीमीटर में है तो सेंटीमीटर का स्क्वायर। थोड़ा सा फोकस कर लेता हूँ मैं, एक सेकेंड ना। चलो शायद अब आपको बहुत अच्छे से दिख रहा होगा, थोड़ा सा वहाँ पर मुझे फोकस कम दिख रहा था पहले। तो मैंने क्या बताया आपको कि ये हीरोन्स का हमारा फॉर्मूला हो गया। अब एस क्या होता है, एस का मतलब होता है सेमी पेरीमीटर, यानी पेरीमीटर का आधा। पेरीमीटर किसको बोलते हैं, तो तीनों साइड को ऐड करने से जो हमारा टोटल सम निकलता है वही पेरीमीटर होता है, और उसको आधा करने के लिए हम क्या करेंगे, 2 से डिवाइड दे देंगे। तो यहाँ पर लिखो आप लोग S equal to twenty six plus में थर्टी प्लस में ट्वेंटी एट है ना, और फिर डिवाइड बाई में हमारा 2, और ये भी हमारे क्या निकलेगा, सेंटीमीटर में निकलेगा, क्योंकि ये तीनों सेंटीमीटर में दिए हुए हैं। तो ये कितना हो जाएगा, यहाँ पर हमारा 20 और 20 हो जाएगा कितना, फोर्टी, फोर्टी और थर्टी हो जाएगा हमारा सेवेंटी, सेवेंटी और ये हो जाएगा मेरा फोर्टीन, सेवेंटी में फोर्टीन ऐड करेंगे तो एटी फोर आएगा। तो ये हो जाएगा एटी फोर बाई में टू, और एटी फोर को जब टू से डिवाइड देंगे तो फोर्टी टू आ जाएगा।
यानी कि जो सेमी पेरीमीटर एस की वैल्यू है वो 42 सेंटीमीटर है। अब यहीं पर हम लोग एस माइनस ए और S minus B, S minus C तीनों का वैल्यू निकाल लेते हैं। आप चाहो तो बाद में भी निकाल सकते हो रूट के अंदर डाल करके, लेकिन मैं पहले ही निकाल लेता हूँ, वो मुझे आसान लगता है। तो यहाँ पर एस माइनस ए तो मेरा हो जाएगा 42 माइनस में 26 सेंटीमीटर, सॉल्व कर लो। यहाँ पर 12 में से 6 माइनस हुआ तो 6 आ गया, 3 में से 2 माइनस हुआ तो 1 आ गया, तो 16 सेंटीमीटर हो जाएगा एस माइनस ए का वैल्यू। फिर एस माइनस बी निकालना है तो यहाँ पर फिर से वही 42 माइनस में बी हमने कितने को लिया था, 28 को लिया था। तो जब यहाँ पर हमने 26 माइनस किया तो 16 आया है, तो 28 माइनस करेंगे तो 14 आ जाएगा, सिंपल। उसके बाद फिर एस माइनस सी जो है वो हो जाएगा 42 माइनस में 30, तो 42 में से हम लोग जब 30 माइनस करेंगे तो आ जाएगा 12 सेंटीमीटर। ये हमने तीनों का वैल्यू निकाल लिया। अब हम लोग इन वैल्यूज़ को क्या करते हैं, फॉर्मूला में पुट कर देते हैं। तो यहाँ पर आप लोग लिखो एरिया, ठीक है, इज इक्वल टू रूट के अंदर एस की वैल्यू हमारे पास है 42 मल्टीप्लाई में 16, ठीक है। यहाँ पर आप लोग चाहो ना तो देखो ये ब्रैकेट लगा हुआ है, ब्रैकेट जब हम लोग सॉल्व नहीं किए थे तब लगाते हैं, यहाँ तो मैंने पहले ही सॉल्व कर लिया है। तो ब्रैकेट के बदले मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, मल्टीप्लाई की साइन लगा देता हूँ। फिर 16 मल्टीप्लाई हो जाएगा एस माइनस बी यानी कि 14 और मल्टीप्लाई में हमारा 12 और सब सेंटीमीटर में है तो सेंटीमीटर का स्क्वायर, ठीक है। अब चलो इसको रूट से बाहर निकालते हैं। तो 42 जो है उसका हम लोग फैक्टर निकाल लेते हैं पहले। तो रूट से बाहर निकालने के लिए अपने को फैक्टर पता होना चाहिए उसके प्राइम फैक्टर। तो 2 का टेबल में 21 टाइम पे 42 आ जाएगा, फिर 3 सेवन जा 21 और 7 वन जा 7। तो 42 को हम लोग क्या लिख सकते हैं, 2 मल्टीप्लाई 3 मल्टीप्लाई 7 लिख सकते हैं। 16 को सिंपल 4 मल्टीप्लाई 4 कर दो, क्योंकि हम लोग जानते हैं 16 जो होता है 4 का स्क्वायर होता है, तो वहाँ से हमारा डायरेक्ट निकल जाएगा बाहर। 14 को हम लोग क्या लिख सकते हैं, 2 मल्टीप्लाई 7। 12 को क्या लिख सकते हैं हम लोग, तो इसको लिख सकते हैं हम लोग 2 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई 3, क्योंकि 3 4 जाए 12 होता है, या फिर 4 सीधा 12 कर सकते हो आप लोग। तो 4 को हम लोग 2 मल्टीप्लाई 2 में इसलिए कर दिए हैं ताकि वो उसका पेयर बन सके। यहाँ तो 4 4 का पहले से पेयर बन गया है, तो इसको मैं 4 मल्टीप्लाई अगर 3 लिखूंगा ना तो 4 का पेयर नहीं बनेगा, इसलिए मैंने उसको 2 मल्टीप्लाई 2 में कन्वर्ट कर दिया। अब देखो पेयर किसका किसका बन रहा है, यहाँ से इन दोनों 2 का बन रहा है तो 2 बाहर निकल गया, उसके बाद इन दोनों 2 का बन रहा है तो ये भी बाहर निकल गया, 3 का पेयर बन रहा है यहाँ पर और यहाँ पर तो 3 बाहर निकल गया, 4 का भी पेयर बन रहा है यहाँ पर एक, तो 4 बाहर निकल गया, और 7 का पेयर बन रहा है तो 7 भी बाहर निकल गया, और ये सब हमारे सेंटीमीटर के स्क्वायर में आने वाले हैं। तो अब हम लोग कर लेते हैं इसका मल्टीप्लाई। शॉर्टकट में बनाता हूँ, ये हो जाएगा मेरा सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन और फोर फोर ये हो जाएगा टू टू जा फोर, फोर फोर जा सिक्सटीन। तो सिक्सटीन मल्टीप्लाई अगर मैं ट्वेंटी वन करता हूँ तो कितना आएगा, सिक्सटीन का टेबल ट्वेंटी टाइम पढ़ेंगे तो थ्री हंड्रेड ट्वेंटी आ जाएगा, और वन टाइम और पढ़ दूंगा तो ये आ जाएगा मेरा थ्री थ्री सिक्स, यानी थ्री हंड्रेड थर्टी सिक्स आ जाएगा इन सभी का मल्टीप्लाई करने के बाद। तो थ्री थ्री सिक्स सेंटीमीटर के स्क्वायर जो है ना वो एरिया निकल गया हमारे ट्रायंगल का। तो हमें शुरू में बोला गया था कि एरिया ऑफ पैरेललोग्राम, ठीक है, पैरेललोग्राम ऐसे नहीं, सॉरी यार, पैरेललोग्राम ऐसे लिखा जाता है ना, हाँ ऐसे लिखा जाता है। तो पैरेललोग्राम का जो एरिया है वो इक्वल है हमारा एरिया ऑफ ट्रायंगल के, ठीक है, तो यानी कि दोनों का एरिया हमारा इक्वल है। तो हम लोग क्या जानते हैं कि एरिया ऑफ पैरेललोग्राम निकालने के लिए हम लोग कभी भी क्या करते हैं, बेस इंटू हाइट, यही हमारा फॉर्मूला है। तो base into height equal to हो जाएगा हमारा 336 सेंटीमीटर का स्क्वायर, ठीक है। यहाँ पर हमने क्या किया, इसका फॉर्मूला लगा लिया है और इसका जो टोटल एरिया हमने भी निकाला ना ट्रायंगल का, वो मैंने यहाँ पर लिख लिया। इससे फ़ायदा क्या है, फ़ायदा ये है कि बेस जो है हमारे पास वो पहले से अपने को दिया हुआ था कि जो पैरेललोग्राम है उसका बेस हमारे पास 28 है, तो 28 मल्टीप्लाई हमारा हाइट हो जाएगा इक्वल टू साइड में 36 सेंटीमीटर का स्क्वायर हो जाएगा। और ये ट्वेंटी एट भी क्या में है, सेंटीमीटर में, ध्यान रखना है ना। तो हमको जब हाइट निकालना है तो यहाँ पर सिंपली हम ट्वेंटी एट को उठा करके इधर फेंक देंगे, यानी कि ट्रांसफर कर देंगे। तो ये मेरा three hundred thirty six centimetre का स्क्वायर पहले से है, ये मेरा ट्वेंटी एट इधर मल्टीप्लाई में था तो इधर आकर के ट्वेंटी एट डिवाइड में हो जाएगा। और ये मेरा सेंटीमीटर में है तो नीचे हम लोग सेंटीमीटर भी लिख लेते हैं। और यहाँ पर हमारा ऊपर नीचे सेंटीमीटर कट हो जाएगा, एक सेंटीमीटर नीचे का एक सेंटीमीटर ऊपर का कट हो गया, तो मेरे पास एक सेंटीमीटर बच गया। और जब आप इन दोनों को कट करोगे तो मुझे आपको जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर बताओ कि कट करने के बाद जो हमारा आंसर है ना, यानी जो हाइट है वो कितना आ रहा है। बस इसको कट करोगे आपको हाइट निकल के आ जाएगा। आई होप आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर अभी भी कुछ डाउट हो तो आप मुझसे इंस्टाग्राम या टेलीग्राम के थ्रू पूछ सकते हो। मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।